पूर्वा फालगुनी नक्षत्र में चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी शुक्र देव हैं आज के जन में जातक सुंदर, तेजस्वी, सुखी, अत्यांत धैरे वाले और त्यागी होते हैं ये इमानदार, नम्र सभाव वाले, उदार हिर्दय, बहमूले वस्त्रों और आभुशों के प्रेमी और विश्वास पात्र होते हैं ब्यापारिक कारियों में रूची लेने वाले धार्मिक संस्थाओं के सहयोगी और नीरंतर, उन्नत शील, मानसिक्ता के भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, सुर्य और सुक्र की इस्तिति अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज पूरे दिन सिंह राशी में ही चलते रहेंगे, जिसके राश स्वामी सुर्य देव हैं आज के जन में जातक पिता के लिए भागिशाली माने जाते हैं मेश राशी वाले जातकों की कारे छेतर की अनकूलता मन मुताविक बनी रहेगी नए लोगों से संपर्ख होंगे और लाव के नए अवसर सामने आएंगे बच्चों की जिम्मेदारियां पूरी होंगी और आर्थिक लाव होगा सहयोग मिलता रहेगा मगर कुछ मामलों में आज का दिन चिंता को बहाने वाला होगा योजनाय बनती रहेंगी लेकिन काम करने की गती प्रभावित होगी और आला से प्रधान मानसिकता संभावित है मगर अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलता रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा खान पान में सावधानी बरतें पूरानी दिकतों की पुन्रा वृत्ती संभावित है ब्रिश राशी वाले जातकों को कारिच शेतर से मानसिक संतुष्टी मिलेगी और मन मुताविक काम होते रहेंगे देड़ इच्छा सकती और उत्साह में वृत्ती होगी मित्रों से सहयोग वा आर्थिक लाव संभावित है योजनाओं को लागू करने में सफलता मिलेगी कुछ रुके हुए काम भी संपन हो सकते है बच्चों के विशा में आत्मविश्वास बढ़ेगा और सुख संदेश संभावित है वैवाईक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल गहेगा अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा और सिख्चा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी सामाजी प्रतिष्ठा बरकरार रहेगी मगर स्वास संबंदी आवसक सावधानी बनाए रखे मिथुन रासी वाले जातकों को अपनी दिढ़ इच्छा सकती और आत्मविश्वास का पूरा सहयोग मिलता रहेगा कार्य योजनाओं को सुचारू ढंक से पूरा करने में परिवारी जनों और सहयोगियों की प्रेरणा बनी रहेगी नई कार्य योजनाओं के प्रस्ताव और साजेदारी सफल रहेगी आथिक लाव की स्थिक्वी सामाने तया से अच्छी हो सकती है विद्याथियों के लिए आज का समय अनकूल है अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा किसी महत्वपूर्ण काम के पूरा होने से सामाजी प्रतिष्ठा में विद्धी होगी और नीजी संबंद प्रगाड होंगे करकरासी के जातकों के लिए आज का दिन धन संबंदी मामलों पर केंदित रहेगा और आर्थिक लाव के बैकल्पिक मारगों की मानसिक्ता बनी रहेगी आप अपने कारेच छेतर में सफल रहेंगे भाग वस नई योजिनाओं के प्रस्ताव भी आ सकते हैं नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा बच्चों के मामले में मानसिक दबाव महसूस होगा विद्याथियों के लिए आज का दिन मेहनत भरा होगा आपसी संबंदों में तनाव के इस्थिती संभावित है और स्वास संबंदी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए सिंग राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन आपके दिड़ इच्छा सकती और आप विश्वास को बढ़ाने वाला होगा आथिक लाव के इस्थिती और बढ़ सकती है अपने अतिरिक तुर्जा का इस्तेमार रचनात्मा कारियों में करते जाएं लाव मिलता जाएगा साजेदारी के नए प्रस्ताव सामने आएंगे जिसको आप लागू कर सकते हैं मित्रों का सहियोग बना रहेगा विध्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा सिच्छा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी बुजुर्गों का आशिरवाद और पारिवारिक प्रेणा मिलती रहेगी और स्वात्य संबन्दी आवस्चक सावधानी बनाए रखे कन्याराशिके जातिकों के लिए अनावस्चक धन खर्च और नकारात्मक विचारों के उतार चढ़ाव का संकेत मिलता है मगर ब्यावसाय कुन नकि का द१ जारी रहेगा मित्रों और सहयोगियों से सकारात्मक प्रेणा मिलती रहेगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे और संबन्दित मामलों में यात्रा संभावित है साजेदारी लाबदायक रहेगी और आथिक सहयोग मिलता रहेगा बिरोधियों से सावधानी अपयक्षित है अध्यान अध्यापन के लिए आज का दिन सामानी रहेगा प्रयास जारी रखें और स्वास संबंदी आवसक सावधानी बनाए रखें तुला राशी के जात्कों को आर्थिक लाव की इस्थिती बनी रहेगी और आय संबंधी नय बिकल्प की मानसिक्ता बनेगी चंद्रमा का शुक्र के नक्षत्र में होना सहयोगी पेश्ट भूमी तैयार करता है मगर अपनी कार्वी वजनाओं में सावधानी अपेश्ट है नई कार्वी वजनाओं के प्रस्ताव सामने आएंगे जिसमें सहकारी, सहयोग और उचित दिशा निर्वेश मिलता रहेगा आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा शिक्षा प्रत्योगिता के छेतर में सफलता संभावित है बिना वज़ा किसी से वाद विवाद बढ़ाना उचित नहीं होगा और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा बिश्चिक राश्वाले जातकों की कारेच छेतर के प्रति सक्रियता और नई कार्जी ओजिनाओं के इस रीजन की मानसिक्ता बनी रहेगी और कारेच छेतर में अधिकारियों का सहियोग मिलता रहेगा संबंदित मामलों में यात्रा भी संभावित है रुके हुए काम संपन होंगे ब्यावसाई की ओजिनाओं के नई प्रस्ताव सामने आएंगे और उसमें निवेश लाख गायत रहेगा संबंदित मामलों में खर्च संभावित है नई रिष्टे का प्रस्ताव मिल सकता है पारिवारिक पेरणा मिलती रहेगी अनकूल महसूस करेंगे आपकी कारे उर्जा अधूरे पड़े कामों को निप्टाने के प्रतिकेंदित रहेगी और रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे मगर आर्थिक मामलों में लेन देन में सावधानी रखें हलाकि आर्थिक पक्ष अनकूल रहेगा ब्यावसाइक मामलों में आपका काम सुचारू ढंग से चलता रहेगा साजे दारी के कामों के लिए आज का दिन अनकूल है बिद्याक्षियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा संतान पक्ष से सुखक समाचार मिल सकता है नीजी संबन प्रगाड होंगे और पारिवारिक गायितू की पूर्ती होगी मकर राशी वाले जातकों के मानसिक भ्रम का दौर समात होगा और भ्यतिगत प्रतिष्ठा में बृधिधी होगी मंगल का उत्सा, और गुरू की प्रेरणा से उन्नती में सहयोग और आर्थिक लाव में बृध्धी मिलती जाएगी मित्रों से सहयोग और संतान के प्रतियाद मिश्वास में बढ़ोतरी होगी चंद्रमा के आठवें घर में चलने की वजह से मन में अनावशक चिंता और भैग रस्तता संभावित है मगर भागेवश रुके हुए काम संपन होंगे शिक्षा प्रतियोगिता में सहयोग मिलेगा अपने स्वास पर आवसक सावधानी बनाए रखें कुम्भराशिक के जातकों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आर्थिक पक्ष के विकास और साजे दारी के प्रति सहयोग मिलेगा और स्वास संभन्धी उतार चड़ाव संभावित है मगर भ्यावसाई का अनकूलता बनी रहेगी कारे छमता में व्रिध्धियोगी सासन सब्तावा अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा विरोधियों से सावधानी अपेक्षित है सिक्षा प्रतियोगिता में मेहनप करनी पड़ेगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा परिवार में हर्ष और प्रसंदता का माहौल बना रहेगा मीन राशी वाले जातकों के लिए स्वास्त संबन्दी मामलों में सावधानी और नकारातमक वीचारों के परती मानसिकता बनी रहेगी और आर्थिक लेंदेन के परती सावधानी अपेक्षित है मगर आर्थिक लाव मिलने से मन में उत्साह और ब्यावसाइक योजनाओं को बढ़ाने की प्रेरणा मिलेगी अथिक जोखिम वाले काम करना उचित नहीं होगा नय ब्यावसाइक रिष्टों और सरकारी काम काज से लाग संभव है मिद्याथियों के लिए आज का समय संखर्ष भरा होगा शिक्षाप्त योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी और संबंधों में मधूर्ता बनाए रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर में लेंगे ओम नमस्षिवाए